हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gaur classes पर। तो बच्चों आज की जो क्लास है उसमें permutation एंड combination का नेक्स्ट पार्ट हम करने वाले हैं, जिसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक आज के हम क्लास में समझने वाले हैं, उसको हम बोलते हैं फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग। तो ये फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग क्या होता है थोड़ा डिटेल में समझेंगे, साथ में यहाँ पर समझेंगे कि कब आपको प्लस का साइन लगाना है, कब आपको मल्टीप्लिकेशन का साइन लगाना है। बहुत से स्टूडेंट्स इसी बात में कंफ्यूज रहते हैं कि सर कब प्लस का साइन आएगा, कब मल्टीप्लाई का साइन आएगा, पता ही नहीं चलता। अब पता ही नहीं चलता तो भाई आप क्वेश्चन जब करोगे तो मल्टीप्लाई लगाना होगा प्लस लगा दोगे, प्लस लगाना होगा मल्टीप्लाई लगा दोगे, तो आंसर तो नेचुरल है, फिर गलत आना ही आना है। तो इस पूरी वीडियो में आपका ये डाउट डेफिनेटली क्लियर होने वाला है, एक परसेंट भी आपका डाउट नहीं बचेगा कि कहां पर प्लस का साइन लगाना है और कहां पर मल्टीप्लीकेशन का साइन लगाना है। तो सबसे पहले हम इसी चीज से स्टार्ट करते हैं कि मल्टीप्लीकेशन प्रिंसिपल क्या है और एडिशन प्रिंसिपल क्या है। अगर ये आप समझ गए तो यकीन मानो आपको कभी भी ये परेशानी नहीं होगी कि यहां पर प्लस क्यों आया और यहां पर मल्टीप्लाई क्यों आया। तो वीडियो को पूरा स्टार्टिंग से एंड तक देखना, स्किप मत करना बिल्कुल भी। स्किप करोगे तो फिर, फिर मैं गारंटी नहीं लेता कि आपको प्लस या मल्टीप्लाई का साइन समझ में आएगा या नहीं आएगा। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला जो प्रिंसिपल है मल्टीप्लिकेशन रूल या एडिशन रूल, हम दोनों को इकट्ठा समझते हैं कि क्या यहाँ पर रूल अप्लाई हो रहा है। तो उसके लिए हम एक सिंपल सा एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज आप, आप कहीं जा रहे हो, कहीं घूमने के लिए जा रहे हो, ठीक है, आउटिंग का प्लान बनाया, आउटिंग का प्लान बनाया तो आप कपड़े भी हमें थोड़े बहुत खरीदने पड़ते हैं, ठीक है, नई जगह जाते हैं तो कुछ उसी हिसाब से कपड़े वगैरह लेना पड़ता है, कुछ एसेसरीज भी लेनी पड़ती है। तो सपोज आपके फादर ने आपको ऑप्शन दिया कि भाई घूमने जा रहे हैं, तो अब घूमने जा रहे हैं तो थोड़ा हैट वेट लगा लेंगे और थोड़ा गोगल्स वोगल्स लगा लेंगे, बढ़िया से टिंच होके जाएंगे। हाँ जी ठीक है जी। आ, पापा ने ऑप्शन दिया तो अब पापा ने ऑप्शन दिया तो भैया फिर नेचुरल है, फिर तो मन ललचाएगा कि चलो ये ले लेते हैं, ये ले लेते हैं। तो पापा ने ऑप्शन दिया कि भाई एक शॉप के, एक शॉप के ऊपर गए और वहाँ पर आपको दिखाई दिए भाई तीन बढ़िया बढ़िया हैट दिखाई दिए, ठीक है, हैट दिखाई दिए और बढ़िया बढ़िया गोगल्स हैं। तो वहाँ से फादर ने क्या करा, तीन आपके लिए हैट सेलेक्ट कर लिए, ठीक है, तीन हैट सेलेक्ट करे और दो गोगल सेलेक्ट कर लिए। अब पापा ने चॉइस दी भाई आपको कि एक हैट ले लो और एक गोगल्स ले लो, तो आप अपना कॉम्बिनेशन मान लो कि भाई किस हैट के साथ आपको कौन सा गोगल्स जो है वो पसंद आ रहा है, तो उसके हिसाब से कॉम्बिनेशन बना लो। अब लेकिन वही ना कि लालच तो आ ही जाता है, अब लालच आ ही जाता है तो भैया देखा कि आज पापा मेहरबान है तो चलो पॉकेट अच्छी तरह ढीली करा दी जाए। तो आपने क्या करा कि भाई हैट देखे भाई तो पापा तीनों हैट बहुत बढ़िया लग रहे हैं, बहुत बढ़िया लग रहे हैं तीनों हैट, और गोगल्स है ना ये तो दोनों के दोनों एकदम क्लास गोगल है। मैं इसको ना अलग अलग कॉम्बिनेशन बना के पहनूंगा, कभी इस हैट के साथ ये वाला गोगल, कभी इस हैट के साथ ये वाला गोगल, इस तरह से मस्त कॉम्बिनेशन बना के पहनूंगा बाबा। तो हम ऐसा करते हैं भाई तीन हैट भी ले लेते हैं और दोनों गोगल्स भी ले लेते हैं। और पापा सन <laughs> भैया मैंने तो ऑप्शन दिया था एक का, और यहाँ तो ये तीनों के तीन, यहाँ तो तीनों के तीनों ही ले रहा है, दोनों के दोनों गोगल्स ले रहा है। तो आपने बताया कि बाबा देखो ऐसे ऐसे मैं पहनूंगा कि भाई जो मैंने हैट वन है या तो इसके साथ मैंने पहले वाला गोगल लगा दिया, देखो मस्त कॉम्बिनेशन बन रहा है यहाँ पर, ठीक है। या फिर हम ऐसा करेंगे कि भाई हैट वन के साथ गोगल टू लगा के देखा तो ये भी बहुत बढ़िया लग रहा है। फिर ऐसे ही हमने हैट टू के साथ लगा के देखा, हैट टू के साथ गोगल वन, हैट टू के साथ गॉगल टू, हैट थ्री के साथ गॉगल थ्री और हैट थ्री के साथ, सॉरी गॉगल वन और हैट थ्री के साथ गॉगल टू। तो इस तरह से आपने ये दोनों का कॉम्बिनेशन बना लिया। ये बताया कि बात आप मुझे दो ही चीज़ दिला रहे हो, आप मुझे दो ही चीज़ दिला रहे हो, लेकिन मैंने छह चीज़ बन ली, बना ली अपने लिए। और पापा भी थोड़े खुश, यार मैं तो दो चीज़ दिला रहा हूँ और बेटा जो है छह चीज़ बना रहा है, लेकिन ये नहीं पता कि बेटा यहाँ पर कुछ कुछ कर रहा है, कुछ कलाकारी कर रहा है। कि क्या कलाकारी कर रहा है कि भाई वो फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग लगाकर दो चीज़ दिलाई है, दो चीज़ से वो छह चीज़ बना रहा है। ठीक है, एक हेड के साथ ये वाला गॉगल, एक हेड के साथ ये वाला गॉगल। तो पापा भी खुश है, चलो बेटा भाई समझदार हो गया है, दो चीज़ दिला रहा हूँ, दो चीज़ की जगह ये छह चीज़ों में इसको कन्वर्ट कर रहा है। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर आपने आपके पास तीन हैट आए और दो गॉगल आए, तो उससे आपने नंबर ऑफ ऑप्शंस बना लिए, नंबर ऑफ कॉम्बिनेशंस आपने बना लिए कि भाई मैं इस हैट के साथ ऐसे, इस हैट के साथ ऐसे। तो यही होता है हमारा मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग। यहाँ पर आपने क्या किया, तीनों के तीन हैट भी ले लिए और दोनों के दोनों गॉगल्स भी ले लिए, तीन हैट भी ले लिए और दोनों के दोनों गॉगल्स भी ले लिए, तो आपके पास टोटल मिलाकर बन गया यहाँ पर number of ways to arrange these two things, ये बन गया आपके पास सिक्स। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जब आप एक ऑप्शन ले रहे हो, चूज कर रहे हो, दूसरा ऑप्शन भी चूज कर रहे हो, दोनों ऑप्शन चूज कर रहे हो, तो उसको हम बोल, उसको करते हैं यहाँ पर मल्टीप्लाई। ठीक है, जैसे यहाँ डेफिनेशन में बता रहा है कि मल्टीप्लिकेशन रूल क्या कहता है, if certain things may be done in m different ways, किसी एक चीज को हमने एम डिफरेंट वे से करा, एम हमारे पास यह हो गया तीन यहाँ पर, and when it has been done, जब वो कंप्लीट हो गया, हेड खरीद लिए, ठीक है, हेड खरीद लिए, a second thing can be done in n different ways, तो आपने दूसरी चीज को एन डिफरेंट वे से खरीद लिया, यानी दोनों गॉगल्स थे, दोनों के दोनों खरीद लिए, then total number of ways of doing both things simultaneously is equals to m into n. तो यहां पर जो दोनों चीज आपने साथ साथ खरीद ली, तो आपके पास कितने ऑप्शंस बन गए, आपके साथ बन गए थ्री इंटू में टू, यानी टोटल मिलाकर बन गए सिक्स। अब सिचुएशन थोड़ा दूसरा हम ट्विस्ट करते हैं। अब सिचुएशन पापा ने समझ में आ गया कि भैया इसको ऑप्शन देना ना ज़्यादा बेकार है, नहीं तो एक कबाड़ा कर देगा। अब पापा ने क्या करा कि भाई मैं तेरे को बोल रहा हूं कि तीन हेड तेरे पास है और दो गोगल्स तेरे पास है, इसमें से कोई एक चीज तुझे सिलेक्ट करनी है। ठीक है, चाहे तो हेड कर, चाहे तो हेड कर ले सिलेक्ट या गोगल्स कर ले सिलेक्ट, लेकिन एक ही चीज सिलेक्ट करनी है। तो अब आपके पास क्या ऑप्शन बने, अब आपके पास क्या ऑप्शन बने, आपने क्या, आपने ऐसे कर सकते हो कि आप तो हेड वन चूज कर सकते हो, या हेड टू चूज कर सकते हो, या हेड थ्री चूज कर सकते हो, या गॉगल वन चूज कर सकते हो, या गॉगल्स टू सिलेक्ट कर सकते हो। ऐसे ही कर सकते हो जब एक ही ऑप्शन मिलेगा, क्योंकि पापा भी समझदार हो गए कि बेटा चंपी लगाने में लगा पड़ा है तो इसको चंपी लगाने नहीं देनी है, इसको भैया मुझे रेस्ट्रिक्ट कर देना है। तो भाई तीन आपको हेड दिखा दिए, दो गॉगल्स दिखा दिए, कहता है एक ही लोगे, एक से फालतू लेने का कोई चक्कर नहीं है, या तो हेड ले लो या फिर गॉगल्स ले लो, लेकिन लोगे कोई एक चीज। अब आपके पास ऑप्शन क्या बने, अब आपके पास ऑप्शन बने टोटल पांच। ठीक है, अब पांच ऑप्शन बने तो इसमें क्या करना है आपको, जितने ऑप्शन आपको पहले मिले और जितने ऑप्शन आपको बाद में मिले उसमें कर देना है आपको add. Three plus two equals to five.
तो यहां पर देखो एडिशन रूल क्या कह रहा है, if there are two alternative jobs, अगर दो ऑल्टरनेटिव जॉब्स है, मतलब या तो ये या फिर ये, which can be done in m ways and in n ways respectively, then either of two jobs can be done in m plus n ways. तो दोनों में से आप कोई भी काम कर सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको दोनों को प्लस करना पड़ेगा। तो यहां पर मोटा मोटा क्या समझ में आया कि जब आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं या तीन ऑप्शन मिल रहे हैं और वहां पर आपके पास चॉइसेस ये है कि आप या तो ये लोगे या ये लोगे या ये लोगे, यानी या, या मतलब और वर्ड आ गया, या तो आप ये लोगे या फिर ये लोगे, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको करना पड़ेगा ऐड। अगर आपके पास आ जाता है कि आपको ये भी लेना है, ये भी लेना है, ये भी लेना है, और वर्ड आ गया, मतलब हैट भी लेने हैं और गॉगल्स भी लेने हैं, तो वहां पर क्या करा हमने, वहां पर कर दिया मल्टीप्लाई। वहां पर क्या करा हमने, वहां कर दिया मल्टीप्लाई। तो ये दोनों रूल आपको लगाने हैं, आपको देखना है क्वेश्चन में आपको एंड यूज करना है या और यूज करना है, आपको दोनों चीजें लेनी है या आपको दोनों में से कोई एक चीज लेनी है, ये आपको वहां पर डिसाइड करना है। और इसको डिसाइड करके आपको पता लगेगा कि आपको साइन मल्टीप्लाई का यूज करना है या फिर ऐड का यूज करना है। तो ये होता है हमारा फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग। अब इसमें हम क्वेश्चंस करने वाले हैं, क्वेश्चन से आपको और क्लियर हो जाएगा कि क्या-क्या आपको इसमें करना चाहिए। तो फर्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, exercise 7.2 question number first. In a class, in a class there are 22 girls and 17 boys. Class के अंदर 22 गर्ल्स हैं, 17 बॉयज है, टोटल मिलाकर 39 स्टूडेंट है। The teacher wants to select either a girl और ए बॉय। टीचर को क्या करना है, या तो गर्ल सिलेक्ट करनी है या बॉय सिलेक्ट करना है, दोनों नहीं करने, दोनों नहीं करने, ईदर ए गर्ल और a boy. To represent the class in a function, in how many ways can the teacher make this selection? तो टीचर इस सिलेक्शन को कैसे कर सकता है, यानी number of ways to choose a girl कितना बनेगा, number of ways to choose a girl कितना बना, ये बना आपके पास 22, 22 गर्ल्स है, किसी को भी चूज कर ले, ठीक है। Number of ways to choose a boy 17, तो number of boy to choose इधर ए गर्ल और ए बॉय, इधर ए गर्ल और ए बॉय, मतलब या तो गर्ल को चूज करना है या बॉय को चूज करना है, या वर्ड आ गया और वर्ड आ गया और इंग्लिश वाला, ठीक है, और इंग्लिश वाला हिंदी में या, तो आपको क्या करना है, दोनों को कर देना है plus 27 plus 17 in 39 ways teacher can select either a boy और ए गर्ल। तो इस तरीके से आपको रिप्रेजेंट करना है। बहुत आसान क्वेश्चन था। अब उसके बाद सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं, यहां पर देखते हैं क्या होता है।
Of 11 cricket player, one is to be chosen as captain and another a vice captain. 11 लोगों की टीम है, 11 लोगों में से एक कैप्टन चूज करना है और एक वाइस कैप्टन चूज करना है, ठीक है। अब यहां ऑप्शन नहीं है, यहां ऑप्शन नहीं है कि आप तो कैप्टन चूज कर लो या वाइस कैप्टन कर लो, कोई एक कर लो उससे काम चल जाएगा। नहीं भाई, दोनों करने हैं, दोनों करने हैं, एक एज ए कैप्टन चूज करना है and another a vice captain. तो जब आपको दोनों चूज करने हैं तो क्या हो जाएगा, यहां पर लग जाएगा मल्टीप्लीकेशन। तो मल्टीप्लीकेशन करेंगे, 11 क्रिकेट प्लेयर हैं, 11 में से आपने खड़े कर दिए 11 के 11, एक कैप्टन चूज करना है। कितने ऑप्शन बने आपके पास? टोटल 11 ऑप्शन है टू चूज ए कैप्टन, तो 11, ठीक है। Number of ways to choose a captain, statement आप लिख लेंगे अपने आप। इनटू, इनटू क्यों करना है? क्योंकि दोनों चूज करने हैं हमें। अब वाइस कैप्टन जब चूज करेंगे तो जो कैप्टन हमने चूज कर दिया, क्या उसको वाइस कैप्टन चूज कर सकते हैं? एक पर्सन दो तो नहीं हो सकता ना। तो वाइस कैप्टन चूज करने के लिए हमारे पास बचेंगे बाकी के 10 प्लेयर, तो उन 10 को यहां मल्टीप्लाई करोगे आ जाएगा 110 वेज, यानी 110 तरीके आपके पास ऐसे हैं जिससे आप किसी टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन चूज कर सकते हो। Question number third, there are 4 doors in the Lotus Temple. Lotus Temple घूमने गए होंगे, लगभग सभी गए होंगे। लोटस टेम्पल तो बहुत फेमस टेम्पल है। तो कह रहा है कि वहां पर 4 डोर हैं, अंदर एंट्री करने के 4 डोर हैं, चारों दिशाएं के अंदर 4 डोर हैं, कहीं से भी एंट्री कर जाओ कोई दिक्कत नहीं है। In how many ways can a person enter the temple, कि कितने तरीके ऐसे हैं जिससे एक व्यक्ति टेम्पल के अंदर आएगा and leave by a different door, और दूसरे गेट से जाएगा, यानी जिस गेट से आया है उस गेट से नहीं जाएगा, जिस गेट से आया एक तो वो हो गया, उस गेट को छोड़ देंगे, बाकी के जो 3 गेट है उससे वो जाएगा। अब यहां पर क्या करना है, यहां पर आएगा तो बाहर भी जाएगा, ठीक है, आएगा तो बाहर भी जाएगा, तो यहां पर लगेगा एंड। ऐसा तो नहीं है ना कि या तो आएगा या जाएगा, ठीक है, अगर व्यक्ति अंदर आएगा कोई व्यक्ति तो वो बाहर भी जाएगा, यानी दोनों काम हो रहे हैं यहाँ पर, एक काम हुआ उसके बाद दूसरा काम भी हो रहा है। तो ऐसे केस में क्या करना है, आपको कर देना है मल्टीप्लाई, ठीक है। स्टेटमेंट बड़े आराम आराम से आप लिख लो, मैं सारे स्टेटमेंट नहीं लिख रहा हूं। Number of ways to enter it, enter in the temple, number of ways to leave the temple, दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, बस इस तरह से आपका आंसर आ जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर। The chair in a auditorium to be labelled with a letter and a positive integer not exceeding 10। ये कह रहा है कि भाई चेयर एक ऑडिटोरियम के अंदर रखी है तो उस पर हमें लेबल करना है, उस पर हमें चिपकिया चिपकानी है, ठीक है, लेबल करना है कि कितनी चेयर हमारे पास है। तो उसके लिए क्या करता है कि या तो एक साथ में इंटी वो लेटर लग, लगाएगा आगे, मतलब एक तरह से कोड डाल दिया। तो कोड कैसे डालना है, labelled with a letter and, and बोला है इसने, ठीक है, and a positive integer not exceeding than 10, 10 से ज्यादा बड़ा इंटीजर नहीं होना चाहिए। तो इंटीजर पॉजिटिव इंटीजर स्टार्ट होते हैं 1 से, और 10 से बड़ा नहीं होना चाहिए, मतलब 10 तक हो गए। तो 10 इंटीजर हैं और लेटर हमारे पास टोटल कितने, 26। तो कोई भी लेटर हम डाल सकते हैं, हमारे पास 26 ऑप्शंस हैं।
हम हमारे पास 10 इंटीजर है, दस में से 10 में से कोई भी इंटीजर डाल देते हैं, आंसर आ गया 260। यानी इसके अंदर जो टोटल नंबर ऑफ चेयर्स थी वो 260 चेयर्स हैं, जिसको हम लेबल कर सकते हैं इस तरीके से। Question number 5, a tennis club consist of 8 boys and 11 girls. एक टेनिस क्लब है जिसके अंदर 8 बॉयज हैं और 11 गर्ल्स हैं, ठीक। अब कहते हैं how many ways can a mixed double teams be chosen. अब आपको एक मिक्स्ड डबल टीम चूज करनी है तो कैसे चूज करोगे? अब मिक्स्ड डबल का मतलब क्या होता है? मिक्स्ड डबल का मतलब होता है कि उसके अंदर बॉय भी होने चाहिए, गर्ल भी होने चाहिए, मेल भी होना चाहिए, फीमेल भी होना चाहिए, तभी मिक्स्ड टीम बनेगी। अब कितने बॉयज हैं आपके पास चूज करने के लिए टीम में? 8 बॉयज हैं। कितनी गर्ल्स हैं? 11 गर्ल्स हैं। दोनों लेने पड़ेंगे, ऑप्शन तो नहीं है ना कि या तो ये ले लो या तो ये ले लो, दोनों ही लेने पड़ेंगे तभी मिक्स टीम बनेगी। यानी दोनों को मल्टीप्लाई करोगे 88 वेज आपके पास बनेंगे जिससे आप कोई भी ये टीम चूज कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 6, क्या there are 21 towns in district connected by railways. 21 town एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर, वो सारे के सारे रेलवे से कनेक्ट है, रेल जहां मतलब उन सभी जगह पर जाएगी जाएगी, ऐसा कनेक्ट किया गया है। Find the number of ticket required by the railways so that a passenger can travel from one town to another. तो अब रेलवे के पास कितनी टिकट्स होनी चाहिए कम से कम कि पैसेंजर एक स्टेशन से चढ़े और दूसरे स्टेशन पर उतर जाए। एक स्टेशन से चढ़े दूसरे स्टेशन पर उतर जाए, ऐसा तो होगा नहीं कि एक स्टेशन पर चढ़ेगा फिर घूम फिर के वहीं पर ही उतरेगा, ऐसा कोई, ऐसा कोई सरफेरा होगा तो बात अलग है, नॉर्मली ऐसे नहीं होता है, ठीक है। आप लोग करना चाहें ऐसे कर सकते हैं। तो अब यहां पर क्या हुआ कि जब रेलवे टिकट जब बनाएगी, क्योंकि उसके पास 21 प्लेटफॉर्म है, तो उन 21 प्लेटफॉर्म के लिए टिकट बनाएगी, तो 21 ऑप्शंस हो गए आपके पास पहले तो, कि कोई अगर पर्सन टिकट खरीदता है तो उन 21 प्लेटफॉर्म में से किसी की भी टिकट खरीद सकता है। अब जहां की उसने टिकट खरीद ली, सपोज मान लो मैं, अ, यूपी में रहता हूँ, वैसे, वैसे तो मैं दिल्ली में रहता हूँ, ठीक है, लेकिन, अ, बाय बर्थ यूपी है, यूपी से है। तो अब मान लो मैं यूपी में रहता हूँ, यूपी में मैंने टिकट खरीद लिया, मान लो मथुरा से टिकट खरीद लिया। अब मथुरा से टिकट खरीद के मेरे को उतरना है वृंदावन, ऐसा तो नहीं कि मथुरा से टिकट खरीद के मथुरा में उतरूंगा। मथुरा से टिकट खरीदा, अब जब मैं बाकी के जो प्लेटफॉर्म है उनके लिए टिकट खरीदूंगा तो मेरे पास ऑप्शन बचेंगे 20, क्योंकि मथुरा की तो मैंने ऑलरेडी परचेज कर लिया भाई, वहां से तो मैं चढ़ा हूं, जहां उतरना है उसके लिए मेरे पास 20 ऑप्शन है, तो 20 टिकट और मैं खरीद सकता हूं उसमें, तो टोटल बनाकर आ गया आपके पास 420, ठीक है, नंबर भी बड़ा धांसू आया इसमें तो 420, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7 पे चलते हैं।
सेवंथ क्वेश्चन में कहता है कि coin is toss four times, a coin is toss four times and the outcomes are recorded. एक कॉइन को हमने चार बार टॉस करना, चार बार टॉस करना है, ठीक है, और आउटकम रिकॉर्ड करना है। How many different outcomes are possible, तो कितने आउटकम आ सकते हैं। तो इसका तो हम जिसमें प्रोबेबिलिटी में भी हमने करा होगा कि चार बार हम टॉस करते हैं तो कितने आउटकम बनते हैं, हेड हेड हेड, फिर हेड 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 टेल, इस तरह से। तो यहाँ पर हमें वैसे नहीं करना, यहाँ पर हमें क्या करना है, एक कॉइन को जब हम एक बार टॉस करते हैं तो हमारे पास आउटकम आते हैं दो, या तो हेड या फिर टेल। जब हम दोबारा टॉस करेंगे तो भी तो यही रहेगा, चेंज तो नहीं होगा ना, तब भी ये रहेंगे दो। तीसरी बार करेंगे तब भी ये रहेगा, चौथी बार करेंगे तब भी ये रहेगा, टोटल आ जाएंगे आपके पास सिक्सटीन। तो सिक्सटीन आउटकम बनेंगे अगर आप किसी कॉइन को चार बार टॉस करोगे तो। क्वेश्चन नंबर एट्थ में कहता है in a class test, in a class test a teacher decided to give five questions, one each from the first five exercise of the text book. अब टीचर ने एक टेस्ट लेने का डिसाइड किया, ठीक है। टीचर ने कहा कि भाई एक टेस्ट ले लिया जाए बच्चों, बच्चे तो भाई कभी चाहते नहीं कि टेस्ट हो, लेकिन क्या करें, टीचर लेता है तो मजबूरी में देना पड़ता है। तो टीचर ने कहा कि भाई जो पहली पांच एक्सरसाइज है उनमें से टेस्ट होगा। बच्चों ने कहा सर इंपॉर्टेंट बता दो, इंपॉर्टेंट बता दो। नहीं, कोई इंपॉर्टेंट नहीं, सारे क्वेश्चन करने भाई। बच्चे परेशान कि कितने भाई कितने क्वेश्चन आ सकते हैं यार, ऑप्शन देखो कितने नंबर ऑफ वेज बन सकते हैं, कितने क्वेश्चन हो सकते हैं पॉसिबिलिटी। तो अब ऐसा निकालने के लिए बैठ गया एक बच्चा, बड़ा होशियार सा बच्चा था, वही वही वो निकालने के लिए बैठ गया कितने तरीकों से मैम पेपर सेट कर सकती हैं, कितने तरीकों से सर पेपर सेट कर सकते हैं। तो उसने देखा जो पहली एक्सरसाइज है उसमें सात क्वेश्चन है, तो सात में से कोई भी क्वेश्चन ले सकते हैं, टीचर की मर्जी है भाई, सात में से कोई भी क्वेश्चन ले सकते हैं, ठीक है। अब जब दूसरा क्वेश्चन होगा, क्योंकि पहला क्वेश्चन भी देना है, दूसरा भी देना है, तीसरा भी देना है, चौथा भी देना है, पांचवा भी देना है, यानी सारे क्वेश्चन देने हैं। तो सारे क्वेश्चन देने हैं तो मतलब मल्टीप्लीकेशन लगेगा ना यहाँ पर। तो दूसरी जब एक्सरसाइज करी तो उसमें भाई बारह क्वेश्चन थे, बारह में से यार कोई भी टीचर दे सकता है। फिर अगला क्वेश्चन है उसमें छः दे दिए, अगला क्वेश्चन है उसमें दस ऑप्शन है, उससे अगला क्वेश्चन है उसके लिए तीन ऑप्शन है। अब बच्चों ने लिख तो दिए, लेकिन अब टोटल नंबर ऑफ वेज निकाले तो कितने तरीके से क्वेश्चन पेपर सेट हो सकता है। अब वो निकालते हैं तो उसके लिए क्या करते हैं, ट्वेल्व सेवन जा एटी फोर हो गया ये, और सिक्स थ्री जा एटीन ये हो गया, इंटू में टेन बाद में कर देंगे, एटीन फोर जा सेवेंटी टू बचे सेवन, एटीन एट जा वन फोर्टी फोर प्लस में सेवन वन फिफ्टी वन, तो one five one two zero, one five one two zero. इतने तरीके से क्वेश्चन पेपर सेट हो सकता है। बच्चे परेशान यार क्या तरीका यूज करें, इतने तरीकों से क्वेश्चन पेपर सेट हो सकता है। बढ़िया है भैया, सारे क्वेश्चन कर लो, टेस्ट में कुछ भी आ सकता है, ठीक है, और होना भी चाहिए, टेस्ट में कुछ भी आ सकता है, सारी प्रैक्टिस करो। एक बच्चा लगातार कमेंट कर रहा है सर इंपॉर्टेंट बता दो, इंपॉर्टेंट बता दो, कई बार कमेंट कर चुका है, उसको मैं एक बार खैर रिप्लाई भी कर चुका हूँ कि भैया अभी सब इंपॉर्टेंट है, अभी सब इंपॉर्टेंट है। ये इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं जब एग्जाम से एक दो दिन पहले की बात है कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप कर लो, चलो उससे आपका काम हो जाएगा, भाई रिवीजन भी हो जाएगा, क्वेश्चन भी प्रैक्टिस हो जाएंगे। अभी से इंपॉर्टेंट पूछ के क्या करोगे, अभी तो सारा कुछ इंपॉर्टेंट है, सब कुछ करना है, अभी तो बहुत टाइम है।
अभी तो बहुत टाइम है यार, प्रैक्टिस करो अभी तो, ठीक है। नाइन्थ क्वेश्चन का देखो first part, find the number of four letter words with और विदाउट मीनिंग। हमें चार लेटर का वर्ड बनाना है विद और विदाउट मीनिंग, हमें मतलब ही नहीं है, मैथमेटिक्स हम पढ़ रहे हैं, हमें मीनिंग से मतलब नहीं है, इंग्लिश में मीनिंग निकले कोई या ना निकले। Which can be formed out of the letters of the word honest. जो ऑनेस्ट में जितने लेटर्स यूज हो रहे हैं उनका हमें यूज करना है। ऑनेस्ट में लेटर यूज कर होने हैं छह, हमें बनाना है चार लेटर का वर्ड, चार लेटर का वर्ड बनाना है। तो जब हम पहला वाला लेटर यहां फिल करने जाएंगे तो ये छह ऑप्शन है ऑनेस्ट के, तो ऑनेस्टली हमारे पास छह ऑप्शंस है ना, तो उन छह ऑप्शंस में से कोई भी ऑप्शन आप यहां पर रख सकते हो, यानी कोई भी अल्फाबेट रख सकते हो। अब जो अल्फाबेट आपने यहां पर रख दिया उस अल्फाबेट को यहां तो रख नहीं सकते, तो यहां पर आपके पास बनेंगे पांच ऑप्शन, अगले वाले के पास बनेंगे चार ऑप्शन, उससे अगले में बनेंगे तीन ऑप्शन। अब यहां पर क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है या ऐड करना है, क्योंकि आपको चारों वर्ड लेने हैं ना, चारों लेटर लेने हैं। ऐसा नहीं है कि भाई ऑप्शन हो आपके पास ये ले लो या फिर ये ले लो, आपको चार लेटर लेने हैं तो चारों लेने हैं, तो आपको करना है मल्टीप्लाई। तो थ्री फोर जा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, आंसर आ गया three sixty. Second part, second part में कहा for a group photograph three boys and two girls stand in a line in all possible ways. तीन बॉयज हैं और दो गर्ल्स हैं, वो जैसे मर्जी, मतलब एक लाइन के अंदर खड़े होने चाहिए, जैसे मर्जी खड़े हो, ठीक है, कोई भी कहीं खड़ा हो उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन पांचों के पांच बंदे होने चाहिए। तो how many photos could be taken if each photo corresponding to each such arrangement. तो कितनी फोटो बनेगी अगर एक फोटो एक अरेंजमेंट के लिए हो। एक अरेंजमेंट मान लो तीन बॉयज एक तरफ खड़े हैं, दो गर्ल्स एक तरफ खड़े हैं, उनकी फोटो हो गई, एक फोटो हो गई। अब उन्होंने अपना ऑर्डर चेंज कर दिया, कोई इधर हो गया, कोई इधर हो गया, तो अगला ऑर्डर चेंज करा, अगली फोटो आ गई। तो इस तरह से कितनी फोटो बन सकती है। तो यहाँ पर नंबर ऑफ पर्सन कितने, नंबर ऑफ पर्सन कितने हैं। यहाँ पर ये कोई मैटर नहीं है कि भाई गर्ल्स यहाँ खड़ी है, बॉयज यहाँ खड़े हैं तो यहाँ गर्ल्स नहीं हो सकती, यहाँ बॉयज नहीं हो सकते, ऐसा कुछ नहीं है, कोई भी कहीं भी खड़ा हो। यानी टोटल नंबर ऑफ पीपल आपके पास बन गए फोटोग्राफ में, नंबर ऑफ पीपल बन गए थ्री प्लस टू, ठीक है। टोटल आपके पास पांच लोग हैं जो कि फोटोग्राफ में खड़े होने। अब हमारे पास पांच प्लेस हैं, एक दो तीन चार पांच। यहां पर कोई सा भी आ जाए उन पांचों में से, चाहे गर्ल आ जाए चाहे बॉय आ जाए, हमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पांच में से कोई भी आ जाए, बाकी जो चार लोग बचेंगे वो इधर आ गए, बाकी तीन के लिए ये ऑप्शन है, बाकी दो के लिए, और लास्ट में जो एक बचेगा उसके लिए कोई ऑप्शन नहीं है, उसको लास्ट में यहाँ पर आना पड़ेगा। तो अब कितने टोटल नंबर ऑफ वेज हो गए, फाइव फोर जा ट्वेंटी, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, यानी आंसर आ गया आपका वन ट्वेंटी। तो वन ट्वेंटी अलग अलग तरीकों से ये फोटोग्राफ बन सकते हैं, यानी टोटल मिलाकर नंबर ऑफ फोटोग्राफ भी वन ट्वेंटी होंगे।
Question number 10, how many 4 letter word code words are possible using the first 10 letter of the English alphabet? English alphabet के पहले 10 लेटर आपको यूज करने हैं। कंडीशन क्या है पहले में कि no letter can be repeated, कोई भी लेटर रिपीट नहीं करोगे। 4 लेटर का कोड बनाना है, सीक्रेट कोड बनाना है, कोई तोड़ ना पाए, ठीक है। तो 4 लेटर का कोड बनाओगे तो आपके पास 10 ही लेटर है यूज करने के लिए, कोई से भी 10 में से एक लेटर आप यहां पर यूज कर सकते हो। अब इसने बोला कि आपको लेटर रिपीट नहीं करना है, no letter can be repeated. तो जो 10 में से आपने एक लेटर चूज कर लिया वो कर लिया, खत्म काम उसका। अब बाकी के रह गए 9 लेटर, उन 9 लेटर को आप यहां पर रख दो। अगले में फिर 8 रहेंगे, उससे अगले में 7 रहेंगे। यहां भी करना है मल्टीप्लाई, क्योंकि चारों लेटर्स आपको यूज करने हैं। तो ये कितना आ गया, नाइन एट जा सेवेंटी टू, सेवेंटी टू को अगर हम मल्टीप्लाई करें 7 से, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन सेवन जा forty nine plus one fifty, answer आया 5040। इतने टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स आप बना सकते हो। सेकंड पार्ट में कहता है कि letters can be repeated, repeat हो सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो लेटर आपने एक बार लिखा है उसको दूसरी बार भी लिख दो, ए ए ए ए ऐसे भी बना सकते हो। तो जो पहला ऑप्शन भरेंगे उसमें ले 10 के 10 लेटर यूज कर सकते हो, दूसरे में भी 10 के 10 कर सकते हो, तीसरे में भी कर सकते हो, चौथे में भी कर सकते हो। टोटल मिलाकर 10,000 नंबर ऑफ वर्ड्स बन सकते हैं। मीनिंग है या नहीं है डजेंट मैटर, उससे हमें मतलब नहीं है। इलेवेंथ का फर्स्ट पार्ट में देखो, कहता है how many words with और without meaning of 3 English alphabets can be formed. 3 English alphabet से आपको वर्ड बनाना है। How many of these have all distinct alphabet, तो उस-, उसके अलावा ये भी बताना है कि भाई डिस्टिंक्ट अल्फाबेट होंगे तो कितने बनेंगे। तो यहाँ पर जो फर्स्ट कुछ पार्ट है इसके अंदर दो कंडीशन है। अगर लेटर रिपीट होंगे तो, लेटर रिपीट होंगे तो क्या बनेगा भाई, 26 लेटर होते हैं, पहले प्लेस पर 26 लेटर में से कोई भी रख दो, अगले प्लेस पर भी 26 में से कोई भी रख दो, उससे अगले में भी 26 पे कोई भी रख दो। इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करके आ जाएगा 17576, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे इसी में कहता है कि भाई how many of these have all distinct alphabet, if alphabet are distinct, alphabets are distinct. तो अल्फाबेट अगर डिस्टिंक्ट होंगे तो इसका मतलब रिपीटेशन नहीं हो रहा। <coughs> तो कितने हम वर्ड्स बना सकते हैं, तो 26 तो ऑप्शन हमारे पास पहले वर्ड के लिए, पहले लेटर के लिए हो गए। उसके बाद क्योंकि हमें रिपीट नहीं कर रहा फिर ट्वेंटी फिफ्थ आएंगे, उसके बाद 24 आएंगे। तो 26, 25 और 24 इन सबको मल्टीप्लाई कर दो तो आपके पास बन जाएगा ये 16224। नहीं, 26 इंटू में 25 करना था, One five six double zero, one five six double zero, ये इनका मल्टीप्लीकेशन आ जाएगा। अब इसके सेकंड पार्ट की अगर हम बात करें, सेकंड पार्ट में कहता है कि two cards are drawn one at a time and without replacement. ये हमें दो कार्ड निकालने हैं, दो कार्ड में से लेकिन एक कार्ड एक बार में निकालना है और विदाउट रिप्लेसमेंट है, मतलब जो कार्ड आपने निकाल लिया उसको वापस पैक में नहीं डालना है। तो जब आप पहला कार्ड निकालोगे तो उसमें आपके पास नंबर ऑफ ऑप्शन आ जाएंगे 52, क्योंकि 52 कार्ड होते हैं, कोई सा भी आप निकाल सकते हो। Determine the number of ways in which card can be drawn, what will be the number of ways the first card is replaced before the second is drawn. दोनों कंडीशन यहां पर भी है। तो पहले वाले में तो कह रहा है कि भाई विदाउट रिप्लेसमेंट है, जो कार्ड आपने निकाल लिया वापस नहीं डालना है। तो जब आपने पहला कार्ड निकाला तो 52 कार्ड आए। अब 52 कार्ड आएंगे तो दूसरा जब कार्ड निकालोगे तो 51 कार्ड आएंगे, क्योंकि एक कार्ड तो आप पहले ही निकाल चुके हो। अब इन दोनों को अगर आप मल्टीप्लाई करोगे 52 और इसको 52 और 51 को मल्टीप्लाई करोगे तो आ जाएगा 2652। और अगर सेकंड कंडीशन में कहता है कि सेकंड कंडीशन में क्या कह रहा है, what will be the number of ways if the first card is replaced before the second card drawn. जब आपने सेकंड कार्ड निकाला तो वो निकालने से पहले आपने जो पहला वाला कार्ड था उसको रिप्लेस कर दिया, यानी उसको वापस रख दिया। तो यहां पर जो ऑप्शन आपके पास बनेंगे, पहला कार्ड निकालोगे 52 आएगा, दूसरा कार्ड निकालोगे वो भी 52 ही ऑप्शन रहेगा। 52 को 52 से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ऑप्शन आपके पास आंसर आ जाएगा 2704। क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं। ट्वेल्थ में कहता है number lock on a suitcase has 3 wheels each labelled with 10 digit from 0 to 9। एक सूटकेस पर एक नंबर लॉक लगा रखा है जिसमें 3 व्हील है। हम अक्सर सूटकेस में देखते हैं, साइकिल में लॉक होते हैं कई बार हम उसमें देखते हैं, हेलमेट लॉक होते हैं उसमें भी देखते हैं, नंबर लॉक होते हैं, घुमा घुमा के ऐसे घुमा घुमा के नंबर लॉक बनाते हैं। तो कह रहा है कि जो उसमें 3 व्हील है और उस तीनों व्हील पर 0 से 9 तक डिजिट लिखी हुई है, तो इसका मतलब नंबर ऑफ डिजिट 10 हो गई। If the opening of the lock is a particular sequence of 3 digit with no repeat. अब जो वो लॉक है वो ऐसा है कि उसमें तीनों डिजिट का यूज हो रहा है और डिजिट रिपीट नहीं हो रही है, विद नो रिपीट। तो how many such sequences are possible, तो कितने सीक्वेंसेस पॉसिबल है। तो जब आप पहले वाला व्हील का सीक्वेंस सेट करोगे, जो आपके पास 10 डिजिट है, 10 में से कोई भी सिलेक्ट कर लो, तो पहले वाला सीक्वेंस आ गया 10। अब उसने बताया कि भाई आपको रिपीटेशन नहीं करना है, तो जब अगले वाला व्हील का नंबर सिलेक्ट करोगे तो जो नंबर आप ऑलरेडी सिलेक्ट कर चुके हो उसको सिलेक्ट नहीं करना है। तो अब आपके पास रह गए 9।
फिर अगले वाले व्हील के लिए आपके पास नंबर रह गए एट, तो इनको मल्टीप्लाई करो, नाइन एट ज़ सेवेंटी टू, आंसर आ गया सेवन ट्वेंटी वेज। तो 720 तरीके से आप वो नंबर लॉक सेट कर सकते हो। तो इसी क्वेश्चन के साथ ही एक्सरसाइज हमारी फिनिश होती है और आई होप आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग का फंडा क्या होता है, कैसे आपको इसके क्वेश्चंस को सॉल्व करने हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करके रखो चैनल को और बेल आइकन को भी प्रेस करके रखो ताकि आगे आने वाले वीडियोस भी आपको लगातार मिलते रहें। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.